हरे Krishna. आज हम श्रीमद् Bhagwad Gita के सोलहवें अध्याय के दसवें श्लोक को पढ़ेंगे। आइए पहले इसका स्वर से गायन करें। काममाश्रित्य दुष्पूरं दम्भमानमदान्विताः मोहाद् गृहीत्वा सद्ग्राहान् प्रवर्तन्ते शुचिव्रताः। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। काममाश्रित्य दुष्पूरं, कामम आश्रित्य यानी कामनाओं का आश्रय लेकर किसी भी प्रकार न पूरी होने वाली। दंभमान मदान्विताः, दंभ मान मद अन्विताः यानी दंभ मान तथा मद से युक्त। काममाश्रित्य दुष्पूरं दंभमान मदान्विताः। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। मोहात् गृहीत्वा सद्ग्राहान्, मोहात् गृहीत्वा असत ग्राहान यानी मोह से ग्रहण करके विनाशी वस्तुओं को। प्रवर्तन्ते शुचिव्रताः, प्रवर्तन्ते अशुचिव्रताः यानी विचरते हैं भ्रष्ट आचरणों को धारण करके। मोहात् गृहीत्वा सद्ग्राहान् प्रवर्तन्ते शुचिव्रताः। तो इस श्लोक का अर्थ हुआ दंभ, मान और मद से युक्त मनुष्य किसी भी प्रकार से न पूरी होने वाली कामनाओं का आश्रय लेकर मोह से असत वस्तुओं को ग्रहण करके भ्रष्ट आचरण को धारण करते हुए इस संसार में रहते हैं।